प्रश्न एक, निम्नलिखित में से प्रत्येक में अक्षरों के मान ज्ञात करें तथा संबद्ध चरणों के लिए कारण भी दें। प्रश्न एक है, पी नौ जोड़ चार Q कितना आ रहा है, पैंसठ। तो पी नौ और चार Q को जोड़ने पे पैंसठ आ रहा है। अब यहाँ पे देखिए पाँच है, इकाई अंक पे क्या है, पाँच है, तो नौ में क्या जोड़ेंगे कि इकाई अंक पे पाँच आ जाए, ठीक है, क्योंकि नौ है यहाँ पे, अगर शून्य जोड़ेंगे तो नौ और शून्य क्या होगा, नौ, लेकिन यहाँ तो पाँच है। अगर Q के जगह पे शून्य रखेंगे तो नौ और शून्य को जोड़ेंगे तो नौ होना चाहिए, लेकिन पाँच है। एक को जोड़ेंगे तो नौ एक दस होना चाहिए, दस में इकाई अंक पे शून्य आया, लेकिन यहाँ पाँच है। अगर यहाँ पे दो रखेंगे तो नौ और दो क्या होगा, ग्यारह, इकाई अंक पे एक आया, लेकिन यहाँ पे पाँच लाना है। तीन जोड़ेंगे तो नौ तीन बारह, ये भी नहीं होगा। चार जोड़ेंगे तो नौ चार तेरह, ये भी नहीं होगा। पाँच जोड़ेंगे तो नौ पाँच चौदह, छः जोड़ेंगे तो नौ छः पंद्रह। देखिए पाँच आ रहा है इकाई अंक पे, यानी अगर हम Q Q के जगह पे छः रखेंगे तो नौ छः कितना होगा, पंद्रह, नौ छः पंद्रह, हाथ में रहा एक, तो हम लिख लेते हैं यहाँ पे नौ और यहाँ पे छः, तो नौ छः कितना होगा, पंद्रह। देखिए Q के जगह पे छः रखे हैं, ठीक है, Q के जगह पे क्या रखे हैं, छः, तो नौ छः पंद्रह, हाथ में रहा एक। अब यहाँ पे चार दिया हुआ है और यहाँ पे छः दिया हुआ है, ठीक है, Q के जगह पे क्या रखे हैं, छः, तो नौ छः पंद्रह, हाथ में रहा एक, पंद्रह में इकाई अंक पाँच होता है, तो देखिए इकाई अंक पाँच है, यानी Q के जगह पे छः रखेंगे तो नौ छः पंद्रह, हाथ में रहा एक, एक आ गया पैंचा। अब चार में एक पैंचा जोड़ देंगे तो चार एक पाँच हो गया, ये क्या बन गया पाँच, क्योंकि पैंचा जुट जाता है इसमें, तो नौ छः पंद्रह, हाथ में रहा एक, एक जुटेगा चार में तो चार एक पाँच हो गया। अब पाँच में कितना जोड़ें कि छः आ जाए, तो पाँच में एक जोड़ेंगे तो P के P बराबर एक होगा और Q बराबर छः। इस तरह इसको हल करेंगे, Q के जगह पे छः रखेंगे, P के जगह पे एक रखेंगे। फिर से समझ लेते हैं। तो देखिए पाँच लाना था हमें इकाई अंक पे और Q है यहाँ पे, तो नौ में कितना जोड़ें कि इकाई अंक पे पाँच आ जाए, तो नौ छः पंद्रह होता है, नौ छः पंद्रह, पंद्रह में इकाई अंक पाँच होता है, ठीक है, तो हाथ में रहा एक, अब एक इसके साथ जुड़ जाएगा यानी चार एक पाँच हो गया, तो पाँच में कितना जोड़ें कि छः आ जाए, तो पाँच में एक जोड़ेंगे यानी P बराबर एक होगा। तो इसका उत्तर आ गया है P बराबर एक कॉमा Q बराबर छः। इसका उत्तर क्या आया है, P बराबर एक Q बराबर छः।
तो इस तरह प्रश्न पहला हल करेंगे। अब दूसरा, दूसरा क्या है, तीन ए फिर पच्चीस जोड़ कितना आया है, बी दो। इस तरह से तीन ए जोड़ पच्चीस तो आया है बी दो, तीन ए जोड़ पच्चीस कितना आया है, बी दो। तो यहाँ पे देखिए दो लाना है, पाँच में क्या जोड़ेंगे कि दो आ जाए, तो पाँच में अगर शून्य को जोड़ेंगे तो पाँच आएगा, लेकिन यहाँ तो इकाई अंक पे दो है, एक रखेंगे तो पाँच एक छः, हमें दो लाना है, दो जोड़ेंगे तो पाँच दो सात, तीन जोड़ेंगे तो पाँच तीन आठ, ये भी नहीं होगा, चार यहाँ पे अगर रखेंगे तो पाँच चार नौ, ये भी नहीं होगा क्योंकि दो है, पाँच रखेंगे एक ही जगह पे तो पाँच पाँच दस, दस में इकाई अंक पे शून्य आया है लेकिन यहाँ दो है, छः रखेंगे तो छः पाँच ग्यारह, सात रखेंगे तो सात पाँच बारह, देखिए सात पाँच बारह, बारह में इकाई अंक पे दो आता है, यानी यहाँ पे एक की जगह पे सात रखेंगे तो सात पाँच कितना होगा, बारह, सात पाँच बारह, ठीक है। ए के जगह पे क्या रखेंगे, सात, ए के जगह पे क्या रखेंगे, सात, क्योंकि पाँच तो यहाँ पे दिया हुआ है, ए के जगह पे सात रखेंगे तभी देखिए दो आएगा, यहाँ पे दो आ रहा है तो सात में पाँच जोड़ने पे बारह, इकाई अंक दो होता है, बारह में इकाई अंक दो होगा तो सात पाँच बारह, हाथ में रहा एक, हाथ में रहा एक, यहाँ तीन और दो दिया हुआ है, देखिए तीन और दो दिया हुआ है तो तीन दो पाँच और एक पैंचा इधर से गया, सात पाँच बारह, हाथ में रहा एक, तीन दो पाँच एक छः, यानी ए बराबर क्या रखेंगे, ए बराबर सात, बी बराबर छः। देखिए ए के जगह पे क्या आ गया, सात, और बी के जगह पे छः, ठीक है, ए के जगह पे सात और बी के जगह पे छः। उसी तरह यहाँ पे पी के जगह पे आया था एक, क्यू के जगह पे छः, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आया, ए बराबर आ गया सात, बी बराबर छः। तो हम लिख लेंगे यहाँ पे ए बराबर सात कॉमा बी बराबर छः, इसका उत्तर होगा। तो इसी तरह इसको हल करना है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है क्या संख्या रखाएगा, ठीक है, जहाँ पे ए बी सी दिया हुआ है वहाँ पे, और इसको हल कर देना है। तीसरा प्रश्न, सैंतीस जोड़ ए बी, सैंतीस जोड़ ए बी, सैंतीस जोड़ ए बी, यहाँ पे कितना है नौ ए, यहाँ पे है नौ ए, तो सैंतीस जोड़ ए बी और यहाँ पे है नौ ए। तो यहाँ पे देखिए ए है तो यहाँ पे तीन है, नौ आया है, तो अगर ए के जगह पे हम छः रखेंगे तो छः तीन नौ। देखिए अगर ए के जगह पे हम छः रखते हैं तो छः तीन नौ, ये तो ठीक आ रहा है, लेकिन ए यहाँ भी है तो ए यहाँ भी है, यानी ए के जगह पे जो रखेंगे यहाँ भी रखना होगा। तो अगर हम ए के जगह पे छः रखते हैं तब तो यहाँ के लिए तो ठीक है, छः तीन नौ, छः तीन नौ, ठीक है। अगर ए की जगह पे छः रखते हैं तो छः तीन नौ, तो ए के जगह पे छः, तो यहाँ भी छः रखना होगा। अगर हम यहाँ पे छः रखते हैं तो सात में क्या जोड़ेंगे कि छः आ जाएगा, तो नौ, तो नौ सात सोलह होता है, हाथ में रहा एक, तो पैंचा चल जाएगा यहाँ पे, तो छः तीन नौ एक दस होना चाहिए, इसीलिए हम यहाँ पे छः नहीं रखेंगे, क्योंकि अगर यहाँ पे छः रखेंगे तो यहाँ भी छः रखना होगा। देखिए अगर हम यहाँ पे छः रखते हैं तो यहाँ पे भी छः रखना होगा, तो अगर हम यहाँ पे छः रख देंगे तो सात में नौ जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा सोलह, सोलह में इकाई अंक छः होता है, तो एक पैंचा भी चला जाएगा इधर, इसलिए यहाँ पे क्या रखेंगे पाँच रखेंगे। देखिए यहाँ पे क्या रखेंगे पाँच, तो पाँच तीन आठ, इधर से एक पैंचा जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ पे पाँच रखते हैं तो यहाँ भी पाँच रखना होगा, तो यहाँ पे अगर पाँच रखेंगे तो सात में आठ जोड़ेंगे तो पंद्रह आएगा, यानी इकाई अंक पाँच, तो सात में आठ जोड़ेंगे तो पंद्रह आ जाएगा, हाथ में रहा एक, तो पाँच तीन आठ एक नौ, यानी एक की जगह पे क्या रखेंगे पाँच रखेंगे। तो इसको लिख लेंगे तीन सात और एक की जगह पे रखेंगे पाँच, ठीक है, तो पाँच यहाँ भी हो जाएगा और यहाँ पे नौ है, यहाँ पे जोड़ का चिन्ह है। तो देखिए ए के जगह पे पाँच रखेंगे तो यहाँ भी पाँच होगा, ठीक है, क्योंकि ए यहाँ भी है, ए यहाँ भी है, तो जब यहाँ पाँच होगा तो आठ सात पंद्रह, देखिए सात में क्या जोड़ने पे पाँच आएगा इकाई अंक पे, तो आठ सात पंद्रह होता है, पंद्रह में इकाई अंक पाँच, यानी यहाँ पे आठ रखना होगा, कितना रखना होगा आठ। तो देखिए आठ सात पंद्रह, हाथ में रहा एक, पाँच तीन आठ एक नौ, पैंचा भी जा रहा है, इसीलिए यहाँ पे छः अगर रखेंगे तो दिक्कत हो जाएगा, यानी ये गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर छः रखते हैं तो यहाँ तो ठीक आ रहा है छः तीन नौ, लेकिन यहाँ भी छः हो जाएगा, तो यहाँ पे नौ रखना होगा, तो नौ सात सोलह, हाथ में रहा एक, तो पैंचा इधर चला जाएगा, यानी छः तीन नौ एक दस होगा, लेकिन यहाँ तो नौ है, इसलिए पाँच रखेंगे यहाँ पे, तो पाँच तीन आठ, एक पैंचा इधर से आएगा, पाँच अगर यहाँ पे रखते हैं तो पाँच यहाँ भी रखना होगा, क्योंकि ए ए दोनों जगह है, तो यहाँ पे जो अंक रखेंगे वही अंक यहाँ भी रखना होगा, तो पाँच रखेंगे तो पाँच यहाँ भी रखना होगा, तो पाँच लाने के लिए यहाँ पे सात में क्या जोड़ेंगे आठ जोड़ेंगे, क्योंकि आठ सात पंद्रह होता है, हाथ में रहा एक, तो पाँच तीन आठ एक नौ।
तो ए बराबर कितना आ गया, ए बराबर पाँच कॉमा बी बराबर आठ, ए बराबर पाँच कॉमा बी बराबर आठ। इसका उत्तर ए के जगह पे पाँच रखाएगा और बी के जगह पे आठ। तो इस तरह प्रश्न तीन हल करेंगे।